आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार बच्चों, दिए गए हमारे पास में अभिकथन और तर्क है। तो देखते हैं कि क्या तर्क जो है वो अभिकथन की व्याख्या कर पा रहा है नहीं, या तर्क और अभिकथन दोनों सही है या नहीं, देखते हैं। तो अभिकथन दिया गया है, मृदु लोहे को ट्रांसफार्मर के क्रोड के रूप में प्रयुक्त किया जाता है और तर्क यह दिया जा रहा है कि मृदु लोहे का शैथिल्य लूप जो है वो संकीर्ण होता है। तो विकल्प क्या है, अभिकथन और तर्क दोनों सही है तथा तर्क अभिकथन की सही व्याख्या करता है। दूसरा, अभिकथन और तर्क दोनों सही है, लेकिन तर्क अभिकथन की सही व्याख्या नहीं करता है। तीसरा, अभिकथन सही है लेकिन तर्क गलत है। और चौथा, अभिकथन और तर्क दोनों गलत है। तो अगर बात करते हैं हम लोग मृदु लोहा, मतलब नर्म लोहे की बात करी जा रही है और ट्रांसफार्मर का क्रोड है ना, तो ट्रांसफार्मर क्या होता है सबसे पहले समझते हैं। देखिए ये आपके सामने ना चित्र प्रदर्शित है, यहाँ पे एक ट्रांसफार्मर है और ट्रांसफार्मर की ये ना क्रोड है। तो ट्रांसफार्मर में होता क्या है, जैसे कि आपको पता है हम प्राथमिक कुंडली में क्या करते हैं, यहाँ पे वोल्टेज का मान रहता है हमारा और इसके पास में अन्योन्य प्रेरण के कारण एक द्वितीय कुंडली होती है जहाँ पे क्या होती है, प्रत्यावर्ती धारा जो है वो प्रेरित होती है। तो वोल्टेज के मान को क्या किया जाता है, कम या ज़्यादा किया जाता है। तो वोल्टेज के मान को या तो ऊंचाई किया जाता है या तो अपचाई किया जाता है। तो चूंकि यहाँ पे परिवर्ती कैसा होता है हमारा क्षेत्र होता है, तो परिवर्ती वोल्टेज होने के कारण यहाँ पे जो प्रत्यावर्त धारा है उसका मान भी कैसा होता है, बार बार परिवर्ती होता है। तो हमें ऐसे जो लोहा या हमें ऐसे किसी पदार्थ का प्रयोग करना होता है क्रोड के रूप में जो क्या कर सके, जो यहाँ पे किसी भी ट्रांसफार्मर की कुंडली में जा बार बार क्या कर सके, चुंबकित हो सके और विचुंबकित हो सके। तो हम कह सकते हैं कि चुंबकन करवाने के लिए और बाद में विचुंबकन के लिए दोनों ही स्थिति में हमें क्या करना होता है, ट्रांसफार्मर का क्रोड इस प्रकार से चयन करना होता है जिसमें चुंबकन और विचुंबकन होने में टाइम ना लगता हो और जैसे ही क्षेत्र आरोपित करे वैसे ही जल्दी से वो चुंबकित हो जाए और वैसे ही जैसे ही क्षेत्र हटा दे तो हमारा जो चुंबकीय क्षेत्र है उसका वो विचुंबकित हो जाए। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पे फिर जो होने वाले हानि है, ऊर्जा का जो व्यय है, इसको हम लोग कम कर सके। तो ऊर्जा व्यय को कम करने के लिए ये बहुत आवश्यक होता है। तो चूंकि अगर हम ट्रांसफार्मर की क्रोड की बात करें तो उसमें हम लोग मृदु लोहे का उपयोग करते हैं, यह कथन सत्य है। अब देखते हैं कि क्यों, क्या यह शैथिल्य लूप के कारण होता है क्या, चलो देखते हैं। तो जी हाँ बच्चों, यह शैथिल्य लूप के कारण ही होता है। हमारे पास में दो मटेरियल के लिए, तो एक जो मटेरियल है वो है नर्म लोहा और दूसरा मटेरियल हम लोगों ने लिखा है स्टील या इस्पात। तो स्टील जो होता है उसके लिए आप शैथिल्य लूप देख सकते हैं। चुंबकीय क्षेत्र एच आरोपित करने पर चुंबकीय प्रेरण जो भी है वो हमारे जो लोहे या स्टील की बात करें, इस्पात की बात करें, तो दृढ़ लोहे में या स्टील में क्या हो रहा है कि यहाँ पे ये क्षेत्रफल आप देख रहे हैं बहुत ज़्यादा है, जबकि नर्म लोहे के लिए यह लूप का जो क्षेत्रफल है काफ़ी कम है। तो इससे क्या सिद्ध होता है, इससे यह पता चलता है जिसका क्षेत्रफल ज़्यादा तो इसका ए का मान ज़्यादा, तो क्षेत्रफल ए का मान ज़्यादा होने के कारण यहाँ पे होने वाला जो ऊर्जा का व्यय है या ऊर्जा क्षय है उसका मान बढ़ जाता है। इसी प्रकार से अगर नर्म लोहे में देखें तो यहाँ पे शैथिल्य लूप का क्षेत्रफल कैसा है, कम क्षेत्रफल, तो यहाँ पे कम ऊर्जा व्यय, तो ऊर्जा जो क्षय है या ऊर्जा जो व्यय है वो कैसा होगा, कम हो जाएगा। अतः ऊर्जा के क्षय को बचाने के लिए आरोपित चुंबकीय क्षेत्र में तुरंत ही कैसा हो जा रहा है या अपने अधिकतम चुंबकीय प्रेरण की स्थिति में पहुंचा रहा है, यह पॉइंट कहलाता है संतृप्त स्थिति। तो संतृप्त अवस्था में वह बिल्कुल जैसे ही चुंबकीय क्षेत्र आरोपित करते हैं आप चुंबकीय क्षेत्र H, वैसे ही वह उसके अंदर चुंबकीय प्रेरण उत्पन्न हो जाता है। तो यहाँ पे हम नर्म लोहे को प्रेफर करेंगे ना कि स्टील को, क्योंकि देखिए यहाँ पे जब चुंबकीय क्षेत्र H का मान धीरे धीरे बढ़ा रहे हैं तो कितने आराम से ये क्या कर रहा है, पहले चुंबकित होता है और जैसे जैसे आप चुंबकीय क्षेत्र आरोपित जो चुंबकीय क्षेत्र है उसका मान कम करते चले जाते हैं, वैसे वैसे उसका जो क्या है क्षेत्रफल है वो बढ़ता चला जाता है और ये बता रहा है कि ऊर्जा क्षय के मान में भी बढ़ोतरी हो रही है। अतः हमें क्या करना है, हमें मृदु लोहे का उपयोग करना है। तो यही कारण है कि मृदु लोहे का जो शैथिल्य लूप होता है छोटा होता है, संकीर्ण होता है, इसीलिए ऊर्जा व्यय जो होता है वो कम होता है। और ऊर्जा व्यय अगर यहाँ पर कम हो रहा है तो सिंपल सी बात है, हम लोग क्या करेंगे कि मृदु लोहे को ही ट्रांसफार्मर की क्रोड में उपयोग करेंगे। तो दोनों ही कथन सत्य है और तर्क जो है वो अभिकथन की सही व्याख्या करता है। तो विकल्प क्रमांक एक प्रश्न का सही उत्तर होगा और बाकी सारे विकल्प कैसे रहेंगे, गलत रहेंगे। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।